मैं तो कह रहा हूं कहीं कुछ है ही नहीं हमारे साथ, कहां जस्टिस है? मैं तो पहला सवाल कर रहा हूं, जस्टिस की बात है। आपने कहा कि सोशल, इकोनॉमिकल एंड पॉलिटिकल जो है जस्टिस देंगे, ना हम सोशल जो है साफ हैं, ना पॉलिटिकल हमारे साथ जस्टिस है और ना इकोनॉमिकल जस्टिस है। नौकरियों में हमारे साथ भेदभाव खुलेआम हो रहा है। तो ये लोग जबरन हिंदू मुसलमान, हमारा पड़ोसी एक हिंदू है, हमारा झगड़ा हो गया, हम दोनों थाने गए, मुद्दा हमारा नाली का है, पानी का है, जल निकासी का है, जल आपूर्ति का, इत्यादि इत्यादि मोहल्ले का। अब वहां पुलिस क्या कर रही है? अच्छा कटुए मुल्ले पाकिस्तानी आतंकवादी रोहिंग्या बांग्लादेशी, अभी तुझे सिखाता हूं। ये हो रहा, मैं ये कह रहा हूं कि ये इस मुल्क में शुरू हो चुका। शास्त्री पार्क थाने में एक मौलवी किसी मामले में पकड़ के गया तो बोला तू शरिया कानून लागू करेगा मुल्ला, तू भारत में शरिया बनाएगा। अब लो बात कहां की, और एस एच ओ कह रहा है कि शरिया और क्या कहते हैं साले तुझे आतंकवाद में अंदर कर दूंगा। अदालतें कॉमनल होने लगेंगी तो हम कहाँ जाएंगे? और अल्लाह न करे, अल्लाह न करे कहीं सेना कॉमनल हो गई तब क्या होगा? इसको बचाना पड़ेगा। मैं हाथ जोड़कर प्रधानमंत्री जी आपसे अपील करता हूं, आप इस मुल्क को बचा लीजिए, आप ही बचा सकते हैं और कोई नहीं बचा सकता है। राहुल गांधी के बस का नहीं है बचाना। मोदी जी अगर चाहें तो इस मुल्क को बचा सकते हैं, क्योंकि वही उन्हीं के हाथ में ये भीड़ भी है। मस्जिद पर इन्होंने पत्थरबाजी की, ऑटो रिक्शा इन्होंने तोड़ फाड़ दिया, मोटरसाइकिल तोड़ फाड़ दी, घंटों पत्थरबाजी हुई पुलिस की मौजूदगी में। तो क्या उस पत्थरबाज पर कोई कार्रवाई नहीं? चूंकि वो हिंदू है, और इस पत्थरबाज पर इतनी कार्रवाई कि जिस कार्रवाई की कोई सीमा ही नहीं है, इसको पूरी दुनिया से ख़त्म ही कर देना मकसद हो जाता है। घर तोड़ दो, मकान तोड़ दो, दुकान तोड़ दो, गाड़ी तोड़ दो, अरे कमर तोड़ दो, और इसका भी पैर तोड़ दो। पैर भी तोड़ दिया तो पैर भी आपने तोड़ दिया, हाथ भी उधर, आंख भी फोड़ दीजिए, काहे के लिए रखे? वो देखे ही नहीं ऐसा दिन। क्यों ऐसा दिन देखे बेचारा? याद रखिए वो तमाम लोग, आज आजम खान कहाँ है, मैं यही कह रहा हूँ, आज वो तमाम अतीक कहाँ है, मुख्तार कहाँ है? जिस दिन आईटीओ के चौराहे से घिसेट कर पुलिस आपको ले जाएगी, उस दिन आप कहोगे मुल्क के मुसलमानों हमारे साथ खड़े हो जाओ, कोई नहीं खड़ा होगा, जैसे अभी क्यूआर कोड में खड़ा नहीं हो रहा। संविधान के विरोध सरकार पर बैठे जो संविधान की शपथ लेते हैं वही कर रहे हैं, तो संविधान अर्थहीन होकर रह जाएगा ना। देखिए संविधान क्या लिखा हुआ, पढ़िए इसको। ये जो है दिखाने की चीज है, ये जो द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है, इसका प्रेम्बल है, we the people of India है। ये पूरा यहां से यहां तक आप पढ़कर इनको जरा सुनाइए कि क्या क्या कहा गया है और क्या क्या ये कर रहे हैं साहब। अब आप इस तरह से, अरे एक पॉइंट भी ना जस्टिस है, ना लिबर्टी है, ना इक्वलिटी है, ना मैंने ये मैं तो कह रहा हूं कहीं कुछ है ही नहीं हमारे साथ, कहां जस्टिस है?
लिबर्टी सबसे जो मेन पॉइंट्स है वही
मैं तो पहला सवाल कर रहा हूं, जस्टिस की बात है। आपने कहा कि सोशल, इकोनॉमिकल एंड पॉलिटिकल जो है जस्टिस देंगे, ना हम सोशल जो है साफ हैं, ना पॉलिटिकल हमारे साथ जस्टिस है और ना इकोनॉमिकल जस्टिस है। नौकरियों में हमारे साथ भेदभाव खुलेआम हो रहा है, पॉलिटिक्स में हमारे साथ भेदभाव हो रहा है, हमें चुनाव लड़ने नहीं दिया जाता है, और अगर हम चुनाव लड़ भी गए तो हमें वोट डालने नहीं दिया जा रहा है, हमारा विरोधी धर्म का मुद्दा उठाता है। ये चीज़ हमारे साथ हो चुका है। लोग रात में निकलते हैं गाय लेकर, बेगूसराय का मैं रहने वाला हूँ, बेगूसराय में गिरिराज सिंह के खिलाफ तनवीर हसन को टिकट मिला, तो गिरिराज सिंह गाय लेकर रात में घूमने लग गए कि गाय बचाने वाले को वोट दोगे या गाय खाने वाले को वोट दोगे? ये हुआ पूरी रात। तो ये लोग जबरन हिंदू मुसलमान, अरे भाई गाय और क्या कहते हैं भैंस का चुनाव से क्या लेना, चुनाव का मामला सड़क से है, बिजली से है, पानी से है, नौकरी से है, विकास से है। ये गाय भैंस सुअर उल्लू गधा, मतलब ना आपने एक अलग मसला बनाकर रख दिया चुनाव को भी।
पर ये जो वीडियो सामने आती है, जैसे गुजरात से वीडियो आई, उससे पहले आपने ही वीडियो गिनवा दी, कितनी सारी आई हैं, इनके पीछे की वजह क्या ये ये सर्कुलेट करना, ये सामने लाना कि देखो हमने ये अंजाम,
नहीं सर, सर्कुलेट दोनों तरफ से होता है। नॉन मुस्लिम सर्कुलेट करते हैं कि देख हमने तेरा क्या कर रखा है, तेरी औकात।
उसके बाद वीडियो आई है वो पुलिस जिंदाबाद के नारे उसी
हाँ ये ये हो रहा भाई। तो पुलिस को आपने माने सांप्रदायिक बना दिया। पुलिस वाले थाने में, अभी यहाँ दिल्ली की बात बताऊं, शास्त्री पार्क थाने में एक मौलवी किसी मामले में पकड़ के गया तो बोला तू शरिया कानून लागू करेगा मुल्ला, तू भारत में शरिया बनाएगा। अब लो बात कहाँ की, और एस एच ओ कह रहा है कि शरिया और क्या कहते हैं साले तुझे आतंकवाद में अंदर कर दूंगा। मैंने बड़ी हेवी पैरवी लगा के उस मौलाना को बाहर निकलवाया। ये हालात हैं। पुलिस अगर कॉमनल होगी, एक बात बताइए, तो हम कहाँ जाएंगे? अदालतें कॉमनल होने लगेंगी तो हम कहाँ जाएंगे? और अल्लाह न करे, अल्लाह न करे, कहीं सेना कॉमनल हो गई तब क्या होगा? जिस तरह पैटर्न पर ये लोग चल रहे हैं, जिस रास्ते पर चल रहे हैं, अब बताइए कि हम थाने जाते हैं, थाने हम क्यों जाते हैं? हमारा झगड़ा राम श्याम किसी से भी हो सकता है, हमारा झगड़ा हिंदू, अरे एक ही साथ हम रहते हैं पड़ोस में, नाली को लेकर, पानी की निकासी को लेकर, किसी भी बहाने से हमारा पड़ोसी एक हिंदू है, हमारा झगड़ा हो गया, हम दोनों थाने गए।
पड़ोस में रहना होता तो
मुद्दा हमारा नाली का है, पानी का है, जल निकासी का है, जल आपूर्ति का है, इत्यादि इत्यादि मोहल्ले का। अब वहाँ पुलिस क्या कर रही है? अच्छा कटुए मुल्ले पाकिस्तानी आतंकवादी रोहिंग्या बांग्लादेशी, अभी तुझे सिखाता हूं। ये हो रहा। मैं ये कह रहा हूं कि ये इस मुल्क में शुरू हो चुका, बहुत गलत रास्ते पर मुल्क जा रहा है, इसको बचाना पड़ेगा। मैं हाथ जोड़कर प्रधानमंत्री जी आपसे अपील करता हूं, आप इस मुल्क को बचा लीजिए, आप ही बचा सकते हैं और कोई नहीं बचा सकता है। राहुल गांधी के बस का नहीं है बचाना। मोदी जी अगर चाहें तो इस मुल्क को बचा सकते हैं, क्योंकि वही उन्हीं के हाथ में ये भीड़ भी है, दोनों भीड़ भी उन्हीं के हाथ में है। तो मोदी जी अगर चाहें तो मुल्क बचा सकते हैं। ये गलत नैरेटिव सेट हो रहा कि हम थाने में जा रहे हैं फरियादी बन के और हमें रोहिंग्या, बांग्लादेशी, पाकिस्तानी आतंकवादी और कटुआ और मुल्ला कहा जा रहा और बेलगाम कहा जा रहा और हमें वहीं पर डिप्रेशन में डाल दिया जा रहा, हम अपना पक्ष रखने के लायक भी नहीं बच पा रहे हैं। तो जब थाने में यह हाल होगा, जब अदालत में हमारे साथ यह हाल होगा, ये सारे लोग अगर कॉमनल बन जाएंगे तो हम अपनी फरियाद लेकर कहाँ जाएंगे? ये सवाल है।
और इस सवाल को मैं प्रधानमंत्री जी के पास पहुंचा रहा हूं कि प्रधानमंत्री जी आपसे मेरा सवाल है कि मैं थाने जा रहा हूं इस उम्मीद पर कि वहां हमें न्याय मिलेगा, और वहां हमें अगर कटुआ मुल्ला कहकर हमें जो है मारा पीटा जा रहा है, जबकि हम इनोसेंट हैं, कोई दो पक्ष में एक पक्ष तो सही होगा, हम अगर सही भी हैं तो भी यही हो रहा। मेरा ये कहना, गलत अगर है तब तो दस जूता मुझे मारो, ये ठीक है, लेकिन हम अगर सही भी हैं तो भी हमारे साथ ये हो रहा। तो पुलिस कॉमनल हो गई, पुलिस जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, वो भगवाधारी जो सड़क पर आतंक फैला रहे हैं, टेरर क्रिएट कर रहे हैं, और हम पुलिस को देखकर डर जा रहे हैं बुरी तरह। पुलिस को देखकर मुसलमान इस वक्त ऐसे डर रहा जैसे लग रहा कि अब अब हम बच नहीं सकते, शेर आ गया। बस में वो वहाँ बहराइच में जो माहौल बना हुआ जंगली भेड़िए का, जो शेर से जितना लोग डरते हैं, खतरनाक सांप से जितना डरते हैं, उससे भी ज़्यादा पुलिस को देख, पुलिस से डरेंगे। क्यों डरेंगे? वो तो हमारी रक्षक है। बात समझिए, पुलिस तो हमारी रक्षा के लिए।
सर जितने भी आरोपी हैं सब मुसलमान ही निकले हैं।
नहीं, ये ये बहुत बड़ी बात है। पत्थरबाजी का वो वीडियो ज़रा गुजरात वाला, नहीं नहीं वो गुजरात का सेकंड पार्ट देखेंगे।
वो महिलाएं के
फर्स्ट पार्ट तो किसने पत्थर फेंका, बच्चे ने, वो सब तो ठीक है। मस्जिद पर इन्होंने पत्थरबाजी की, ऑटो रिक्शा इन्होंने तोड़ फाड़ दिया, मोटरसाइकिल तोड़ फाड़ दी, घंटों पत्थरबाजी हुई पुलिस की मौजूदगी में। तो क्या उस पत्थरबाज पर कोई कार्रवाई नहीं, चूंकि वो हिंदू है?
कोई आरोपी नहीं।
और इस पत्थरबाज पर इतनी कार्रवाई कि जिस कार्रवाई की कोई सीमा ही नहीं है, इसको पूरी दुनिया से ख़त्म ही कर देना मकसद हो जाता है। घर तोड़ दो, मकान तोड़ दो, दुकान तोड़ दो, गाड़ी तोड़ दो, अरे कमर तोड़ दो, और इसका भी पैर तोड़ दो, पैर भी तोड़ दिया तो पैर भी आपने तोड़ दिया, हाथ भी उधर, आंख भी फोड़ दीजिए, काहे के लिए रखे, वो देखे ही नहीं ऐसा दिन, क्यों ऐसा दिन देखे बेचारा, समझिए ना, उसकी आंख भी फोड़ दीजिए आप।
कह देगा अच्छा है मैं अंधा हूँ।
हाँ अच्छा है मैं अंधा हूँ, वो आता है एक मीम। तो ये बहुत गलत चीज़ है और सबसे बड़ी गलती हमारी तंजीमों की है जो ये सब कुछ देख रहे हैं और बंद कमरे में शायद वो मुस्कुरा रहे हैं कि अच्छा है हमारे साथ तो ये नहीं है। याद रखिए वो तमाम लोग, आज आज़म खान कहाँ है, मैं यही कह रहा हूँ, आज वो तमाम अतीक कहाँ हैं, मुख्तार कहाँ हैं। जिस दिन आईटीओ के चौराहे से घिसेट कर पुलिस आपको ले जाएगी उस दिन आप कहोगे मुल्क के मुसलमानों हमारे साथ खड़े हो जाओ, कोई नहीं खड़ा होगा। जैसे अभी क्यूआर कोड में खड़ा नहीं हो रहा। बस सारी अपीलें हो गई इनकी, सारी अपीलें हो गई, अठहत्तर हजार लाख रुपया भी लगा दिया अपील में सिर्फ एक तंजीम ने, पता नहीं जमीयत ने कितना लगाया, पर्सनल लॉ बोर्ड ने कितना लगाया। ये तो सिर्फ इमारत शरिया की बात बता रहा हूँ। उसके बाद भी अब तक जो खबरें आई हैं वो चालीस से पचास लाख लोग शायद क्लिक कर पाए हैं। ये डूब मरने की चीज़ है इन तंजीमों को, जिनकी आवाज़ पर 25 करोड़ की आबादी में अगर 5 परसेंट भी आएगा तो 25 लाख आएगा, यानी 10 परसेंट लोग इनके साथ खड़े हैं, 90 परसेंट मुसलमान इनके ख़िलाफ़ हो चुके हैं। वो 10 परसेंट इनको संभाले हुए, जिस दिन वो 10 परसेंट हटेंगे, और वो हटेंगे अब अब वो वक्त आ रहा, अब बारी है जमात इस्लामी की, जमीयतुल उलमा की, और वो जो लट्ठमबाजी कर रहे हैं मशावरत में उनकी, इन लोगों को पुलिस उठाएगी और घिसेट के इनका जुलूस जिस दिन निकालेगी उस दिन होश में ये आ जाएंगे।